ड्रोन कल तक यह लगता था कि यह कूल एरियल शॉट्स लेने वाले खिलोने हैं लेकिन डीसेंटली जम्मू एरबेस में जो अटैक हुआ उसे यह स्याबित होता है कि हम इंसान होने इसमें भी एक दूसरे का जान लेने का उपयाग घूंग लिया है तो चले देखते हैं कि ड्रोन हम लेक्टियू इतने डेंजरस है और उनसे जूजने के लिए दुनिया में कौन से टेग्मिस ढूंडे गए हैं मैं हूँ अभी शेग और यह हैं जूरियस एग ड्रोन अटर्स कोई नहीं बात नहीं है 2008 से ही यूएस और इस्रेल जैसे कंट्रीस ने स्ट्राटेजिक एटक के लिए ड्रोन मने अन्मैंट एरियल वेहिकल को यूज किया है ड्रोन्स बहुत ही लो फ्लाइंग वेहिकल्स हैं इसके वेश से उनको मिलिट्री रेडा से ट्रैक करना बहुत ही मुश्किल है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे एक ड्रोन कुछ ही फिट दूरी से एक एरोप्लेन के पास से गुजरता है अगर वो ड्रोन इस एरोप्लेन से टकरा जाता तो अंजाम अच्छा नहीं होता क्यूंकि ड्रोन्स का टर्रिस्ट एटक्स में यूज बहुत रीसेंट है तो इंडिया ने अभी तक एंटी ड्रोन सिस्टम्स नहीं लगाए है तो चले दिखते हैं कि दुनिया में कौन से सिस्टम्स डेवलप किये गए हैं इन ड्रोन्स के खिलाओं इस्रेल का स्मैश 2000 प्लस एक स्ट्रेइट फ़रोड सिस्टम है जो अपने अल्गर्थम्स द्वरा लोव फ्लाइंग ड्रोन्स को अटमेटिकली डिटक करता है और उन्हें मार गिरा देता है इंडियन नेवी इन्हें प्रोक्यूर करने के प्रोसेस में है इस्रेल को औरेक कमिया रफायल और इन्होंने ड्रोन डॉम सिस्टम को डेलब किया है इसमें ड्रोन एटक से 360 डिग्रीज प्रोटक्शन मिलता है इसकी खास बात यह है कि यह ड्रोन के सिग्नल को जैम करने के अलावा लेजर बीम से ड्रोन को यह शूट भी कर सकता है यूएस के फॉर्टेम टेक्नॉलोजिस ने भी ड्रोन हंटर नाम का एक इंटरसेप्टर ड्रोन इंवेट किया है जो इन ड्रोन को ढूंड के उपर जाल बिचा के उन्हें फसा देता है यूरोप के कुछ कंट्रिस में तो इगल्स को इन रोग ड्रोन को एटक करने के लिए ट्रेनिंग भी दिया जा रहा है इंडिया में देखा जाए तो DRDO भी अपना एंटी ड्रोन सिस्टम जल्दी लाँच करने वाला है लेकिन इसके डीटेल अभी तक नहीं मिले है ड्रोन के इतने सरेमेजिंग यूजर्स होते हुए भी उसके दुरुप्यों के बारे में ही हमें फिकर करना पड़ रहा है आपको क्या लगता है कि ड्रोन का क्रिमिनल यूजज और भी बड़ेगा और क्या गौवर्मेंट को इनका यूजज रिस्टिक करना चाहिए यह बात हमें कमेंट में बताईएगा तो यह था दोस्तो आज का एपिसोड पसंद आया तुल लाइक शेयर और सब्सकाइब किजिएगा और बेल ऐकन को मत भूलिएगा अच्छा तो हम चलते हैं फिर कब मिलोगे जब तुम को जुमेरात को हाँ आधी रात को कहां वहीं ज जाग कोई आध जाध जाध नहीं